सिंगरासी वालों के लिए चानते हैं आज कौनसे कपड़े उनके लिए पैस्ट रहेंगे सिंगरासी वाले वैसे काम के लिए बहुत ज़्यादा चाहिते माने जाते हैं और महनत पी बहुत ज़्यादा करते हैं लेकिन कभी गभी ऐसा होता है कि उनके महनत के नतीजे उनके सामने नहीं आते हैं यदि सिंग रासी वाले अपनी मेहनत को लेकर परिशान होते हैं कि उनकी मेहनत करने के बावजूद भी उन्हें बहपई नाम नहीं मिल रहे हैं जिसकी वह काम ना करते हैं तो ऐसे वेक्तियों को हमेशा कपड़ों का आपना खास क्या रखना चाहिए जब भी आप किसी बड़ी मिटी में जा रहे हैं तो लाल, पीले या फिर नारंगी कलर के कपड़ों का ही चुनाब करें और कभी भी ऐसे कपड़ों का चुनाब ना करें जो टा कलर हो जैसी कि कॉफी कलर हो गया या फिर काले कलर हो गया यह कलर आप दूर ही रखें अपनी जिदगी से तो ठीक है क्योंकि आपके लाइफ में कलरफुल ही चीज़े जादा अच्छी रहेंगी और यदि आप चमडों की चीजों से जादा तर दूरी बनाए रखें तो और भी जादा बैटर रहेंगा चमडों के जूते भी आपको नहीं पैनने चाहिए या फिर चमडों की बैट का इस्तेमाल भी थोड़ा कम करें हो सकें तो आप कुछ चीजों के लिए ऐसी चीज़े लेकर आएं जिसे कि आप उसे आउटफिट को और भी अच्छा बना सकें ताकि आपका ओटफिट भी अच्छा लगे और आपके उन चीजों का भी इस्तेमाल ना करना पड़े हमेशा सिंगरासी वाले बहुत चीजों का ध्यान रखते हैं अपनी परसनलिटी को भी देख कर जाते हैं लेकिन कभी-कभी अपनी परसनलिटी पर थोड़ा देना भूल जाते हैं या घुर अपनी कपड़ों को लेकर थोड़ा चुनता में रएते हैं यहादि सिंगरासी वाले अपनी चिनता में हैं और यहादा प्रब्लम हो रही है और कप्डों को चुनाब नहीं हो पा रहा है तो ध्यान रखे कि सूती कपड़े उनके लिए सबसे बैस्ट है यदि सूती कपड़े पहनते हैं तो ऐसे वैक्ति अपने नेचर को और भी जादा प्राइट कर लेते हैं तो ये था सिंगराशी वालों को कौनजे कपड़े पहनने चाहिए मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले